Hello friend, welcome to Vajirao Reddy Institute. Today analysis के आज के अंक में हम 6 नवंबर 2023 के प्रमुख समाचारों पर नज़र डालते हैं। अगर न्यूज़पेपर उठाओ तो इस समय लग रहा है जैसे न्यूज़ का टोटा पड़ गया है, कमी पड़ गई है, सब छुट्टियाँ मना रहे हैं, या तो वो न्यूज़ है जो रेगुलर चल रही हैं या न्यूज़ है ही नहीं जो है। ठीक है, फिर भी हमें अपने काम की चीज़ें मिल ही जाती हैं। अगर आज के प्रमुख जिसको हम एनालिसिस करने लायक समझें तो दो समाचार है। एक तो है कि भारत में एक राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति आने वाली है, नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटेजिक जो है वो आने वाली है, और उसको लेके हम समझने की कोशिश करते हैं कि राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति क्या है। ये द इंडियन एक्सप्रेस में एक्सप्लेनेशन वाले अंक में है। और जो दूसरा है वह है कि भूटान के जो राजा हैं, जो वहाँ के चौथे राजा हैं, वह भारत की अपनी आधिकारिक यात्रा पे हैं और जो है पहले वो आसाम में गए थे, वहाँ से वो जो है दिल्ली आए हैं और कल ही आए हैं, पाँच तारीख को दिल्ली आए हैं, और ये उनका लगातार दूसरी बार जो है भारत की यात्रा हो रही है। ठीक है, तो कहीं ना कहीं ये मुद्दा जो है भारत और भूटान का जो सीमा, जो भारत भूटान का संबंध है वो चर्चा में है, क्योंकि कुछ दिन पहले ही आप लोगों को मैंने पढ़ाया भी था कि भूटान और चीन आपस में सीमा विवाद को हल करने के लिए जो है वो पच्चीसवें दौर की वार्ता कर रहे हैं और उसको तेज़ी से उसको दूर करना चाह रहे हैं, और किसी भूटानी विदेश मंत्री की पहली चीन यात्रा थी और कहीं ना कहीं उससे जो है भारत के सुरक्षा पे पड़ जो है प्रभाव पड़ना था, इसलिए वो कह सकते हो कि हमारे लिए कॉन्शियस या चिंता होने की या कह सकते हो नज़र रखने की वजह है। शायद उसी को ध्यान में रखते हुए भारत में कुछ लोगों का कहना है कि वहाँ के जो राजा हैं वो दो बार यात्रा कर चुके हैं कि भारत को अपनी जो भारत की जो संवेदनाएँ हैं या जो भारत की चिंताएँ हैं उसको हाईएस्ट लेवल पे दूर किया जा सके। ठीक है, चलिए आइए समझते हैं पहले की जो है भारत में राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति क्या होता है। देखिए, राष्ट्रीय माने कुछ नहीं, राष्ट्रीय का तो समझ ही रहे हैं, सुरक्षा मतलब होता है सुरक्षित महसूस करना, भय से मुक्त होना। ठीक है, अगर आप नेशनल सिक्योरिटी, इंटरनल सिक्योरिटी पढ़ रहे होंगे तो सुरक्षा से अर्थ होता है भय से मुक्त होना। और आज के समय में हमें जो जो चीज़ें भय भयंकृत कराती हैं, जिसमें आप आ, समझ सकते हैं कि आ, पहले कह सकते हो कि इसमें सेना या सीमाओं की सुरक्षा आदि भी थी, बाद में उसमें जो है आंतरिक सुरक्षा, आतंकवाद, इस तरह की चीज़ें हैं, लेकिन आज इसका दायरा बहुत व्यापक हो गया है। आज हमारे स्पेस जो इकोनॉमी है उसको लेके भी खतरे हैं स्पेस से।
आज हमारे जो है मरीन और उसकी चीज़ें तो है ही है, ऊर्जा की सुरक्षा है, इंटरनेट की सुरक्षा है, फ़ोन की सुरक्षा है, है ना, कल्चर की सुरक्षा है। तो ऐसी बहुत सारी जो आ, कह सकते हो कि जो महत्वपूर्ण इस रणनीतिक जो वस्तुएँ हैं, मिनरल्स हैं, उनकी सुरक्षा है, सप्लाई चेन की सुरक्षा की बात है, स्वास्थ्य है, ऐसे सारे बहुत सारे पहलू जो है सुरक्षा के दायरे में आते हैं। और इनको दीर्घकाल तक पूरा करने की जो सुरक्षा है, इनको दीर्घकाल तक पूरा करने की जो नीति होती है उसे रणनीति या स्ट्रेटेजी कहते हैं। तो कहीं ना कहीं ये जो रणनीति या स्ट्रेटेजी होगी वो राष्ट्रीय सुरक्षा को चुनौती देने वाले जो बहुत सारे ढेर सारे तत्व होंगे उनके दीर्घकालीन समाधान के लिए ये लाया जा रहा है, ठीक है। और ये जो रणनीति होती है वो ज़्यादातर जो बड़े देश हैं उनके द्वारा ले आया जा रहा है। भारत के लिए भी मांग होती रही है कि भारत इसको लाए, लेकिन भारत के कह सकते हो कि जो सरकार रही है इसको लाने से बचती रही है। उसके पीछे कुछ लोग कहते हैं कि वो अपनी सुरक्षा के पहलू को उजागर नहीं करना चाहती है, या कुछ लोग कहते हैं कि वो अपनी जिम्मेदारी की अगर कोई बात हो जाएगी तो उसकी जिम्मेदारी से वो बचना चाहती है, ठीक है। तो हम उसको देखते हैं कि क्या मामला है, पहले मुद्दा क्या है, ठीक है। मुद्दा ये है कि अभी जो है सरकार जो है, भारत सरकार जो है उसमें आप कह सकते हो कि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जो परिषद है, राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद सचिवालय जिसे बोलते हैं, जो एनएसए के अधीन में होता है, वह अंतिम रूप से भारत के लिए जो है रणनीतिक मसौदे को एक साथ जोड़ने के लिए कई केंद्रीय जो है मंत्रालय और विभागों से इनपुट एकत्र कर रहा है। और ये माना जा रहा है कि ऐसा भारत को एक राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति लाने की वजह से किया जा रहा है। अभी कहा नहीं जा रहा है, लेकिन जो वो कवायद चल रही है राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद द्वारा, उस सुरक्षा परिषद सचिवालय द्वारा, उस कवायद के पीछे वजह यही है कि विभिन्न सारे बहुत सारे मंत्रालयों से पूछा जा रहा है कि उनके लिए क्या महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। उनकी जैसे कहा ना कि सुरक्षा के दायरे बहुत ज़्यादा हो गए हैं, बहुत विस्तृत हो गए हैं, बहुत व्यापक हो गए हैं। ऐसे में जितने विभिन्न मंत्रालय हैं उनसे राय ली जा रही है, उनसे समझा जा रहा है, तैयार किया जा रहा है कि एक ड्राफ्ट तैयार किया जाए और जब तैयार हो जाएगी तो इसे जो है कैबिनेट में मंजूरी यानी जो सरकार से मंजूरी के लिए भेजा जाएगा और जब वो मंजूरी सरकार पास कर देगी तो ये जो है राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति के रूप में हमारे आपके सामने जो है प्रकाशित कर दिया जाएगा, ठीक है। और रणनीति कब तैयार होगी इसकी समय सीमा नहीं है, ज्ञात नहीं है, लेकिन यह पहली बार है कि भारत ऐसी रणनीति लेकर आएगा। ये पहली बार ऐसा हो रहा है, इसलिए चर्चा का विषय है और हमें समझना चाहिए कि हमें जो है ये जो रणनीति लाई जा रही है वो होती क्या है, आ, क्यों लाई जा रही है या क्यों आवश्यकता है उसको लाने की, अन्य देशों में क्या स्थिति है आदि इस, इस इन पार्ट में हम इनको समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो समझिए कि राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति क्या होती है। ठीक है, राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति एक दस्तावेज होती है जो देश के सुरक्षा उद्देश्यों और उन्हें प्राप्त करने के लिए अपनाए जाने वाले तरीकों की रूपरेखा बताती है कि भारत के सुरक्षा के संदर्भ में भारत के सामने कौन-कौन सी सुरक्षा चुनौतियाँ हैं और उनको प्राप्त करने के लिए कौन-कौन से उपाय हैं, कौन-कौन से जो है नीतियाँ हैं, कैसे उसको प्राप्त किया जाएगा, ये बातें राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति बताती है। और जो रणनीति होती है यानी स्ट्रेटेजी होती है, ये दीर्घकालीन नीतियों यानी जो सुरक्षा को चुनौती देने वाली चीज़ें हैं उसको दीर्घकाल के स्तर पे, जैसे अगर आप कह रहे हैं कि रेयर अर्थ मेटल भारत की सुरक्षा के लिए ज़रूरी है, हमारे लिए जो अर्थव्यवस्था की सुरक्षा या सप्लाई चेन की सुरक्षा, सुरक्षा के लिए, तो आप इसका एक तरीका ये हो सकता है कि आप चीन के जगह जो है ताइवान या किसी और देश से आप समझौता करें कि शॉर्ट टर्म, और दूसरा ये है कि आप स्वतः ही कहीं पे रेयर अर्थ मेटल को खोजने की और उसके निर्माण करने की प्रक्रिया करें। तो ये जो लंबा वाला है उसको रणनीति में आता है और जो शॉर्ट वाला होता है वो जो है कह सकते हो कि आप उसको टैक्टिक या युद्ध नीति या शॉर्ट टर्म अप्रोच आता है। तो रणनीति में दीर्घकालिक बातें की जाती है और इसे समय-समय पर अद्यतन किया जाएगा क्योंकि यह पारंपरिक गैर पारंपरिक खतरों अवसरों को परिभाषित करता है, जबकि इसकी जो जिम्मेदारी है कि किसके लिए कौन सी संस्था जिम्मेदार होगी ये भी तय की जाएगी। ऐसी जिम्मेदारियों के कार्यान्वयन के लिए जिम्मेदार एजेंसियों को भी जवाबदेही मिलेगी। यानी भारत के सुरक्षा के संदर्भ में कौन-कौन से चुनौतियाँ हैं, उनको प्राप्त करने के क्या-क्या तरीके हैं और उनको प्राप्त करने के लिए कौन-कौन सी संस्थाएँ होंगी, ये सारी चीज़ें इसके जरिए, रणनीति के जरिए बताई जाएगी, लोगों को पता रहेगा। ठीक है, और इसमें इसके जरिए कह सकते हैं कि एक राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति में सेना के साथ साथ रणनीतिक निहितार्थों के महत्वपूर्ण रक्षा सुरक्षा सुधारों पर मार्गदर्शन करेगी, जो समग्र राष्ट्रीय सुरक्षा खतरों और उन्हें संबोधित करने के रोड मैप का समग्र दृष्टिकोण प्रदान करेगी। ऐसा लोग कह रहे हैं कि अभी जो तैयार किया जा रहा है उसके बारे में तो पता नहीं है, लेकिन जो तैयार की जा रही रणनीति होगी उसमें भारत के सामने आने वाली नई चुनौतियों और आधुनिक खतरों की भी पूरी श्रृंखला शामिल होगी। जो इसके जानकार लोग हैं वो बता रहे हैं कि जो ड्राफ्ट आएगा उसमें जो भारत के सामने नई चुनौतियाँ, परंपरागत तो युद्ध और जो सेना और उससे जो है पैरामिलिट्री की चीज़ें जो सीमा और उससे तो है ही है, उसमें भी जो नई नई चुनौतियां और आधुनिक खतरे हैं उसकी भी पूरी श्रृंखला इसमें शामिल होगी। इसमें वित्तीय और आर्थिक सुरक्षा, खाद्य और ऊर्जा सुरक्षा, सूचना सुरक्षा, कमजोरियों जैसे गैर पारंपरिक चुनौतियां भी शामिल होंगी। और सबसे महत्वपूर्ण है कि सूचना बुनियादी ढांचे के साथ, यानी जो हम डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर हम को हम आ, आ, दुनिया के सामने लेके जा रहे हैं, उसके समक्ष जो चुनौती होगी, साथ ही हम दुनिया में चाइना का विकल्प बनना चाह रहे हैं, यानी हम आपूर्ति श्रृंखला का एक महत्वपूर्ण हिस्सा बनने जा रहे हैं, तो उसके सामने जो चुनौती होगी और जो पर्यावरण के सामने चुनौती होगी, इन सारे पहलू को भी ये कवर करती होगी। ठीक है, यानी ये जो जो चुनौतियां हैं वो इसमें कि जो परंपरागत है, जो रक्षा सुरक्षा से जुड़ी हुई है, सैन्य तंत्र या जो हमारी आंतरिक सुरक्षा चुनौतियों से है, उसके अतिरिक्त जो ये नई नई चीज़ें हैं जो भारत की सुरक्षा के संदर्भ में हैं, इस ये उसके विषय होंगे। इनको कैसे टैकल किया जाएगा इसके बारे में जानकारी होगी, और इनके टैकल करने के लिए, इन, इन इनका मुकाबला करने के लिए कौन-कौन सी संस्थाएं होंगी उसके बारे में भी उसमें सूचना या जानकारी दी जाएगी। ठीक है, अब जैसे भारत में यह पहली बार आ रहा है तो किन-किन देशों में लाया जा चुका है, तो अगर देखा जाए तो जो भी देश जो है कह सकते हो कि सुरक्षा के तंत्र में आधारभूत संरचना से मजबूत हैं, उन देशों में इसको लाया गया है। जैसे अगर देखें किन-किन देशों की है तो प्रमुख देश जो है अमेरिका है, उसमें राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति है, ब्रिटेन है, रूस है, चीन है, यहाँ तक कि 2022 में हमारे पड़ोसी देश पाकिस्तान ने भी अपनी राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति तैयार कर ली है। ऐसे में अब महत्वपूर्ण हो जाता है कि भारत को भी अपनी राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति तैयार करनी पड़ेगी, क्योंकि उससे क्या होता है कि पता रहता है। जैसे अब हमें हमारे सामने जो खतरे हैं, जब आप बढ़ के आप, आप कह सकते हो एक प्रमुख भूमिका अदा करते हैं, जब आप कहते हैं कि आप सप्लाई चेन में आप नेतृत्व लेंगे, चीन का विकल्प बनेंगे, तो चीन खामोश नहीं बैठेगा। उस वो आपके जो सप्लाई चेन है उसके लिए ऐसा नहीं कि वो युद्ध ही करेगा, वो बहुत सारे डिप्लोमेटिक, आर्थिक, ऐसी बहुत सारी चीजें होंगी जो कहीं ना कहीं जिसको आपको ध्यान में रखना होगा, और इसके लिए कहीं केओस न हो जाए, उसमें स्पष्टता रहे, उसके लिए जरूरी है कि आपकी रणनीतिक चीजें निर्धारित रहें, पता रहें, ताकि उसको ज़्यादा बेहतर तरीके से आप उसको हल कर सकते हैं। कुछ लोग कह सकते हैं कि जानकारी, तो भाई जानकारी तो ठीक है, वो जानकारी तो वैसे भी लोगों को पता है कि आपको क्या करना है। आप कोई समझौता अगर अमेरिका के साथ कर रहे हो कि हम जो रेयर अर्थ मेटल में या जो क्रिटिकल मैटर है, मिनरल्स है, उसमें समझौता कर रहे हैं तो किस लिए कर रहे हैं पता नहीं है। आप जो किसी आई टू you to बन रहे हो, आईमेक बन रहे हो, तो क्या चीन को, ईरान को पता नहीं है कि किस लिए जो बन रहा है, ठीक है। तो वो सारी चीजें हैं। इससे क्या होगा कि पता चलेगा कि कौन सी संस्था उसके लिए जिम्मेदारी है, विशेषज्ञता आती है, आधुनिक समय की ये, आधुनिक समय की सुरक्षा चुनौतियों की ये मांग है, ठीक है। भारत को आवश्यकता क्यों है? क्योंकि राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति सैन्य चर्चाओं में तो कई बार आ चुकी है, लेकिन अब इसमें विभिन्न पारंपरिक जो वर्तमान समय में जैसे सैन्य चर्चाओं में थी, लेकिन अब इसमें पारंपरिक और गैर पारंपरिक खतरों की जटिल प्रकृति को देखते हुए, खासकर जब बढ़ते भू राजनीतिक तनाव अनिश्चितताओं को जन्म दिया है, राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति का मसौदा तैयार करने की तात्कालिकता महसूस की गई है। क्योंकि अब खतरे सैन्य से ही नहीं रह गए हैं, अब परंपरा पारंपरिक तो हैं हैं, गैर पारंपरिक भी खतरे हो गए हैं और कई सारे भू राजनीतिक तनाव ऐसे दिखाई दे रहे हैं। ऐसे में जरूरी हो गया है कि भारत के पास एक दीर्घकालीन परिप्रेक्ष्य में राष्ट्रीय सुरक्षा के व्यापक पहलू को ध्यान में रखते हुए राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति दस्तावेज हो, ताकि इससे क्या होगा कि सरकार पर भी दायित्व आएगा, जो संस्थाएँ उसके लिए जिम्मेदार होंगी उन पे ही दायित्व आएगा। इसलिए अब अगला प्रश्न है कि भारत बचता क्यों रहा है? इसमें जैसे नहीं है, हाँ, कि बचता क्यों रहा है। जैसे पूछा गया कि आखिर भारत बचता क्यों रहा है, उसके पीछे वजह दो लोग दो वजह कि एक भारत को लगता था कि लोगों उसकी सुरक्षा के पहलू या क्या-क्या सुरक्षा के खतरे हैं वो जान जाएँगे। दूसरा ये था कि उससे अगर कोई दिक्कत आएगी तो जो जिम्मेदारी तय हो जाएगी सरकार की, जब लोग जान जाएँगे कि ये ये चीजें इस सुरक्षा के लिए है, ये जिम्मेदारी तय हो जाएगी, उससे बचने के लिए सरकारें इससे से बचती थी। लेकिन अगर अब भारत को एक विकसित देश बनना है, एक आधुनिक कह सकते हो कि एक शक्तिशाली राष्ट्र बनना है, तो जैसे देखा ना कि जितने भी शक्तिशाली राष्ट्र हैं उनके पास अपनी राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति है, तो भारत के लिए भी अपनी राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति का होना जरूरी है। तभी जो परंपरागत और गैर गैर परंपरागत सुरक्षा चुनौतियाँ हैं उसका समुचित ढंग से उसके लिए आपकी तैयारी रहेगी। लड़ने की बात नहीं, आपको तैयार रहने की बात है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। ये देखिए भूटान के नरेश हैं और ये हमारे विदेश मंत्री हैं, ठीक है। तो जो कह सकते हो कि अभी जो भूटान के नरेश हैं वो भारत में अप्रैल में आए थे और फिर वो जो है नवंबर में आए हैं, ठीक है। अभी कुछ दिन उन्हों वो जो है पहली यात्रा की शुरुआत उन्होंने असम में की है और कह सकते हैं कि भूटान के राजा की असम की, हालाँकि असम और भूटान सटा हुआ है, लेकिन भूटान के राजा की असम में पहली यात्रा थी। वहाँ पे वहाँ के मुख्यमंत्री से उनकी मुलाकात हुई है, उसके बाद वो दिल्ली आए हैं। तो इसमें सिर्फ समझना है कि जो भारत तो भूटान का जो संबंध है वो चीन और भूटान के सीमा समझौते को लेके थोड़ा सा कॉन्शियस तो है ही है। ऐसे में भारत भूटान के राजा की जो है भारत में यात्रा कहीं ना कहीं थोड़ा सा ध्यान हमें इस मुद्दे पर आकर्षित कर देता है। ठीक है, जैसे जैसे लोग जो कह रहे हैं, ये द हिंदू में है सुहासिनी हैदर जो हैं, उनका कहना है कि भूटान और चीन द्वारा बीजिंग में सीमा परिसीमन प्रक्रिया, यानी जो शुरू हो रही है एक समझौते पर हस्ताक्षर करने के एक पखवाड़े के बाद, यानी कि अभी कुछ दिन पहले ही हमने अगर पंद्रह दिन पहले देखा जाए कि ये चीज़ हमने पढ़ी थी, उसके पंद्रह दिन बाद ही जो है भूटान के जो चौथे राजा हैं जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक, सोमवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ बातचीत से पहले पाँच नवंबर को दिल्ली पहुंच गए। यानी आज बातचीत होनी है, उसके लिए जो है आज बातचीत करनी है, उसके लिए जो है वो यहाँ पे आए हैं। ऐसे में लोग कह रहे हैं कि जो इनकी, जैसे इन उनकी दो बार इनकी यात्रा हो गई है, तो दोनों देशों के मध्य चर्चा के बिंदु क्या रहेंगे। जो भारत का उद्देश्य, जो भारत का सोच है, वह है कि जो सीमा विवाद जो उनका चीन के साथ चल रहा है, जिसमें चीन चाह रहा है कि जो उसकी उत्तर पश्चिम की सीमा, उत्तर जो की सीमा है, उत्तरी सीमा, वो कह रहा है कि हम तुमको जो है दे देते हैं, और जो कह सकते हो कि उनकी जो पश्चिम की और दक्षिण पश्चिम पे है जो डोकलाम वाला ट्राई जंक्शन क्षेत्र है, वो चीन कह रहा है कि वहाँ पे आप हमारी मान लीजिए। लेकिन भारत के लिए ये कही है कि अगर चीन वहाँ पे आ जाता है तो वो भारत का जो सिलीगुड़ी वाला जो है चिकन नेक वाला है, वो कहीं ना कहीं चुनौती उत्पन्न कर देगा। ये सब पे हम लोग चर्चा कर चुके हैं। तो जैसे अप्रैल में इसी तरह की बात आई थी कि सीमा को लेकर आगे बात हो गई थी, वहाँ के प्रधानमंत्री ने बात कहा था, तो उस समय भी बाहर वहाँ के भूटान के नरेश राजा यहाँ पे आए थे। और फिर जो वहाँ पे स्पीडी होने की बात है, भूटान के जो है विदेश मंत्री पहली बार जो है वहाँ पे गए हैं, तो वहाँ पे पुनः ये बात आ गई है कि कहीं वहाँ पे कुछ बात बढ़ तो नहीं रही है, उसको जो है पैसिव करने के लिए, उसको शांत करने के लिए, सांत्वना देने के लिए या अपनी बात रखने के लिए भूटान के जो है राजा आए हैं। तो ये भारत का पक्ष ये होगा कि वो जाना, वो जाए, सोचने, वो कोशिश करेगा जो है कि सीमाओं पर बात करना चाहे। लेकिन जो उम्मीद की जा रही है कि वहाँ के जो राजा आए हैं, जो हिमंत वहाँ के आसाम के मुख्यमंत्री से उन्होंने बात की है, वो वहाँ पे जो है भारत और भूटान में पहली रेलवे लाइन जो है बिछाने की बात है, और सीमा पे जो है एक कह सकते हो कि हवाई अड्डा बनाने की बात है गेलेफू को जोड़ने के लिए, कि उसको एक अंतर्राष्ट्रीय अड्डा बनाया जाएगा और वहाँ पे आर्थिक हब बनाया जाएगा, एक्सपोर्ट इकोनॉमिक जोन, ताकि भूटान के जो लोग बाहर चले जाते हैं उनको रोजगार के लिए दिया जा सके। ठीक है, तो इस पे चर्चा चल रही है और कई लोग कह रहे हैं कि जो है इस साल राजा जिम्मे खेसर की यह दूसरी यात्रा है और ये यात्रा उसी समय होती है जब चीन के साथ उनका कुछ सीमा विवाद हल होने वाला होता है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं ये मुद्दा जो है चर्चा में हो जाता है कि क्या कहीं और वहाँ पे बातें उनकी बन गई है, क्या भारत के लिए चिंता की बात है। और जब भारत से इस पे पूछा जाता है कि भारत से इस पे राय ली जाती है तो भारत का कहना है, भारत कह रहा है अभी कुछ जवाब नहीं दे रहा है। जैसे उस समय भी बताया था कि कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है, बस वो यही है कि हम उस पर नज़र रखे हुए हैं। और कुछ लोग कह रहे हैं कि भारत अगर वहाँ की राजा हाईएस्ट अथॉरिटी की ये दूसरी बार यात्रा है, अगर वह या आ रहे हैं तो इसका मतलब है कि भूटान भारत के जो चुन, जो कह सकते हो कि भावनाएं हैं या जो उसकी चिंताएं हैं उसको वो हल करने के लिए उस पर संवेदना रखता है और उसको हल करने के लिए जो है प्रयास कर रहा है। ठीक है, चलिए अभी इसमें जो भी डेवलपमेंट होगा उसको हम देख, देखेंगे। ठीक है, नमस्कार।